Hello everyone, this is Deepak Tiwari और इस वीडियो में हम लोग सहकारी समिति देखने वाले हैं। सहकारी समिति यानी कि Co-operative society, और इसके बारे में हमारे संविधान के भाग नौ के ख में दिया गया है। संविधान के भाग कौन सा है? नौ का ख है। तो चलिए इसे हम देखते हैं। देखिए, संविधान के भाग नौ के ख में बताया गया है सहकारी समिति के बारे में, जिसको बोलते हैं Co-operative society. और इसका भी आर्टिकल 243 के अंदर में ही है, जिसमें पंचायत भी है, नगर पालिका भी है और साथ ही साथ सहकारी समिति भी है। तो आर्टिकल 243 होगा। और जो एक Co-operative सोसाइटीज़ होती है उसमें तो सदस्य बहुत सारे हो सकते हैं, पर बोर्ड मेंबर कम से कम 20 होते हैं। बोर्ड मेंबर्स कितने होते हैं? 20 होते हैं। और यही फैसला लेते हैं, उसमें कुछ भी करना होता है तो Co-operative सोसाइटीज़ में, मतलब कुछ भी फैसला अगर लेना है ना तो 50% से ज़्यादा की सहमति होना ज़रूरी है। मतलब प-, 20 लोगों में से कम से कम 11 की सहमति ज़रूरी है, उसके बाद ही कोई फैसला इसमें लिया जा सकता है। इसका एग्जाम्पल क्या है? एग्जाम्पल है अमूल दूध और सुधा। देखिए, जैसे मान लीजिए कि जो अमूल दूध है ना, सबसे पहले आपको पता है कि गांव में सबसे पहले मिल्क को प्रोड्यूस किया जाता है और गांव में ना एक डेयरी होता है कोऑपरेटिव वालों की, वहाँ पे जाकर दूध जमा कर देते हैं, इनको लिख लिया जाता है कि इसने दूध कितना दिया है। फिर उसके बाद वो ज़िले में जाती है जहाँ पे कोऑपरेटिव यूनियन होता है, जहाँ पे दूध को ऐसे पैक करके ऐसे के प्रोसेस किया जाता है इसको। और फिर इसके बाद राज्य लेवल पे जाती है जहाँ पे मिल्क मार्केट और, और इसके जो मैन्युफैक्चरिंग वगैरह होती है, इसको पैकेज वगैरह की जाती है। और फिर इसके बाद ये अलग-अलग दुकानों पे जाती है शहर वगैरह में हर जगह पे, और फिर ये कस्टमर तक पहुँचता है। तो इसके बीच में काफ़ी लोगों की ज़रूरत पड़ती है, इन सब लोगों को जॉब मिलती है। तो इस तरह से है कोऑपरेटिव जॉब्स, राइट। और ये अमूल का काफ़ी फेमस फोटो है जो कि आप सबको पता होगा, Amul the taste of India, right. और इस लड़की को लेकर हमेशा कुछ ना कुछ ये ऐड ही करती रहती है, हालांकि अच्छा है, कोई स्पेशल सेलिब्रिटी नहीं है इसका, ठीक है। तो ये है इसका तो अमूल को लेकर। हालांकि सुधा मिल्क है वो भी इस तरह से ही कुछ है, वो भी काफ़ी फेमस है, राइट, बट अमूल के तुलना में इतना नहीं है। तो ये Co-operative society से कुछ होते हैं। आप चाहें तो Co-operative society के थ्रू कोई बैंक खोल सकते हैं, आप कुछ एक छोटा मोटा हथकंडा मतलब छोटा मोटा बिजनेस शुरू कर सकते हैं इसको लेकर, जो हाथ से करने वाला काम हो। हो सकता है कि फूलों की माला ही बेचनी है तो माला बनाने का स्पेशल काम कर लिया आपने, अचार पापड़ बेचना है उसको ही लेकर आपने Co-operative society बना दिया। तो आप हर चीज़ को लेकर बना सकते हैं Co-operative society, राइट। तो इसमें मेन यही था जिसके बारे में जानना था कि बोर्ड मेंबर्स इतने होते हैं, इसके एग्जाम्पल्स ये हैं, इसका भाग नौ का ख है और आर्टिकल यहाँ पे ये है। और कुछ भी चेंजेस करना है तो 50% ज़्यादा का सहमति होना ज़रूरी है, और दो एग्जाम्पल्स आपको यहाँ पे दिखाई दे दिया होगा। तो चलिए वीडियो ख़त्म करता हूँ मैं यहाँ पे, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till there, bye bye and take care.